जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Madhya Pradesh Apex Bank new recruitment notification के बारे में। तो दोस्तों मध्य प्रदेश अपेक्स बैंक का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या-क्या देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस नोटिफिकेशन को आप सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर दोस्तों यहाँ पे आपको वेबसाइट देखने को मिल जाएगा। इस वेबसाइट की मदद से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आप नोटिफिकेशन ओपन करेंगे कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा मध्य प्रदेश राज्य सहकारी bank M I D T T T Nagar Bhopal Madhya Pradesh. इसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा advertisement for requirement six three eight post of officer of different categories and grade in thirty five district central cooperative banks of Madhya Pradesh. तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि छह सौ अड़तीस पोस्ट के लिए यहाँ पे ऑफिसर्स के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा online application are invited from the eligible India citizen for six thirty eight post of officer grade of different category and grade. इसके बाद दोस्तों इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एक्टिविटी और डेट। तो यहाँ पे दोस्तों आप दस तीन दो हज़ार तेईस से लेकर नौ चार दो हज़ार तेईस के बीच में आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों फिर से इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको फीस अमाउंट देखने को मिल जाएगा जो कि पाँच सौ रुपये जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए है और अढ़ाई सौ रुपये S C S T P H candidate के लिए है। इसमें अठारह परसेंट जी एस टी भी जोड़ा गया है। इसके बाद दोस्तों फिर से इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। आप दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डिटेल ऑफ वैकेंसी पोस्ट। तो यहाँ पे दोस्तों आपको पोस्ट नेम देखने को मिल जाएगा। इसके बाद टोटल वैकेंट कितना पोस्ट है वो दोस्तों आपको इसमें देखने को मिल जाएगा और S C S T O B C E W S और पी एच का कितना सीट है ये दोस्तों नीचे आपको देखने को मिल जाएगा। आप नोटिफिकेशन में दोस्तों देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों फिर से इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा essential education qualifications and preference. तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर प्रोग्रामर के लिए यहाँ पे B B Tech computer science M C A with sixty percent marks और equivalent grade from recognise university. तो यहाँ पे दोस्तों कंप्यूटर प्रोग्रामर सीनियर मैनेजमेंट के लिए यहाँ पे आपको बीटेक दोस्तों होना अनिवार्य है और आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस में। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है फाइनेंशियल एनालिसिस का सीनियर मैनेजमेंट ग्रेड सेकंड के लिए C A I C W A और एम बी ए सिक्सटी परसेंट दोस्तों मार्क्स होना चाहिए, तभी दोस्तों आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है marketing officer senior management grade second M B A में आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दिया internal auditor senior management grade second C A I C W A और M B A sixty percent marks होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों इसी तरह दिया ब्रांच मैनेजर के लिए फाइनेंस का सिक्सटी परसेंट और यहाँ पे दोस्तों दिया है officer superintendent middle management grade first M B A finance sixty percent, internal inspector branch inspector assistant chief supervisor middle management grade second M B A. दोस्तों हर एक पोस्ट के लिए आपका जो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है उसमें दोस्तों पूरा ईयर का मिलाकर आपका 60% होना चाहिए, तभी आप दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और जो इसमें ट्रेड दिया गया है वो आपके पास डिग्री होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है sub engineer civil middle management grade second degree in civil from a recognised university. तो यहाँ पे दोस्तों सिविल के लिए इसमें वैकेंसी भी दिया है। इसके बाद कंप्यूटर साइंस के लिए हमें वैकेंसी दिया है। आपका हर एक ग्रेजुएशन डिग्री में आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। इसी तरह दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं दिया statistical officer middle management grade second MBA with sixty percent marks. इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा pay scale under seventh pay scale for the post. तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर प्रोग्रामर का जो पोस्ट है उसका दोस्तों बेसिक पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बयालीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर एक लाख पैंतीस हज़ार सौ रुपये तक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद ब्रांच मैनेजर की हम बात करें, ब्रांच इंस्पेक्टर या फिर internal inspector, official superintendent, middle management grade first का, यहाँ पे दोस्तों छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये लेकर एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ रुपये तक आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद असिस्टेंट चीफ सुपरवाइजर का, सब इंजीनियर, स्टेटिकल ऑफिसर का, accountant, accountant and computer programmer का, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं बत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर एक लाख तीन हज़ार छः सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिक्स पे भी देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा, जो कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल और other backward class O B C के लिए पाँच साल। इसके बाद दोस्तों वुमेन कैंडिडेट के लिए पाँच साल, इसके बाद फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए पाँच साल भी यहाँ पे छूट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद ये employee on regular confirm service in S T C C S like P S C, D C C B S and S C B belong to M P only, उनके लिए भी दोस्तों यहाँ पे पाँच साल छूट मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे how to apply का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप इसको रीड कर सकते हैं कि आपका जो फोटो है वो कितने केबी का लगेगा, सिग्नेचर कितने केबी का लगेगा, यहाँ पे दोस्तों आप रीड कर सकते हैं। अगर हम फोटो की बात करें तो three point five centimetre into three point five centimetre का फोटो यहाँ पे लगेगा। इसके बाद ब्लैक एंड वाइट आपका जो सिग्नेचर है वो दोस्तों यहाँ पे लगेगा, लेफ्ट थंब यहाँ पे लगेगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन भी देना है फॉर्म भरते वक्त। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन नीचे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एक व्हाइट पेपर पे यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको दोस्तों नोट कर लेना है। और यहाँ पे दोस्तों I am नाम, मतलब आपका नाम जो भी होगा। इसके बाद here declare that all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I present the supporting documents as when required. तो इतना दोस्तों आपको एक व्हाइट पेपर पर लिखना है और इसको स्कैन करके जब आप फॉर्म भरेंगे वहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। तो ये भी दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें। इसके बाद दोस्तों फिर से इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। आप दोस्तों यहाँ पे आपको ऑनलाइन पेमेंट का माध्यम मिल जाएगा, आप दोस्तों अपनी फीस ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा online examination for following post. तो यहाँ पे दोस्तों जितना भी पोस्ट दिया है यहाँ पे उसका नाम दे दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिलेबस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि प्रोफेशनल नॉलेज 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, इसके बाद रीजनिंग 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स। अगर हम इंग्लिश की बात करें तो इसमें भी 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स और जनरल अवेयरनेस की हम बात करें तो 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी मैथ 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स। टोटल 200 क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा और मैक्सिमम 200 मार्क्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और हर एक सेक्शन के लिए दोस्तों यहाँ पे आपको 30 मिनट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको 200 क्वेश्चन करना है और टोटल टाइमिंग की हम बात करें तो 140 मिनट आपको देखने को मिल जाएगा। और पेपर दोस्तों आपका हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में वहाँ पे दोनों लैंग्वेज में आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों एक ही पेपर इसमें शायद होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको माइनस मार्किंग भी देखने को मिल जाएगा। 0.25 दोस्तों यहाँ पे माइनस मार्किंग दिया गया, यानी वन बाई फोर्थ यहाँ पे आपका माइनस मार्किंग कट जाएगा अगर एक क्वेश्चन गलती होता है तो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा final selection candidate will be made of marks obtain written examination and interview. तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आप प्री क्वालिफाई करते हैं वैसे ही दोस्तों आपका इंटरव्यू होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, candidate will be also to score minimum 40% marks in written examination in specialised subject test to qualifying for interview. तो यहाँ पे दोस्तों आपको प्री क्वालिफाई करना है। इसके बाद दोस्तों इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो इंटरव्यू आपका यहाँ पे दोस्तों साफ लिखा है क्वालिफाइंग फॉर इंटरव्यू। तो यहाँ पे दोस्तों बस आपको इंटरव्यू क्वालिफाई करना है, शायद आपका जो इंटरव्यू का नंबर है वो नहीं जुड़ेगा, बस आपका प्री का ही नंबर पे दोस्तों मेरिट बना दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों फिर से इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। आप दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका पेपर होने वाला है चार डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों दिया है, भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन। यहाँ पे दोस्तों आपका पेपर कराया जाएगा। इसके बाद दोस्तों फिर से इस पेज को स्क्रॉल करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन आपको कुछ देखने को मिल जाएगा, आप दोस्तों अच्छे से नोटिफिकेशन में रीड कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। मैंने दोस्तों हर एक डाउट का आपका क्लियर कर दिया होगा। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।